हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी Nonstop में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 26 मार्च के सभी इंपॉर्टेंट current affairs और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे दो क्वेश्चंस भी पूछूँगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना रहेगा और आप इस वीडियो की पीडीएफ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, चौंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? तो चौंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता रणबीर कपूर ने और इन्होंने संजू फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता है। अभी हाल ही में चौंसठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों की घोषणा की गई है, तो इससे आने वाले सभी एग्जाम्स में प्रश्न पूछे जाएँगे। तो इसमें और भी जो पुरस्कार दिए गए हैं उनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो चौंसठवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है राजी फिल्म को और इसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है आलिया भट्ट को राजी फिल्म के लिए और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है रणबीर कपूर को संजू फिल्म के लिए और इसमें सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार मिला मेघना गुलजार को इनकी फिल्म राजी के लिए और बेस्ट प्लेबैक सिंगर मेल का पुरस्कार मिला है अरिजीत सिंह को इनके गाने ए वतन के लिए, जो कि राजी फिल्म का गाना है। और बेस्ट प्लेबैक सिंगर फीमेल का पुरस्कार मिला है श्रेया घोषाल को घूमर गाने के लिए, जो कि पद्मावत का गाना है। और इसमें क्रिटिक्स बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है अंधाधुन फिल्म को और क्रिटिक्स सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है रणवीर सिंह को पद्मावत फिल्म के लिए। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने पाँच वर्ष के सैन्य शासन के बाद अपना पहला आम चुनाव आयोजित किया है? तो हाल ही में पाँच वर्ष के सैन्य शासन के बाद अपना पहला आम चुनाव आयोजित किया थाईलैंड ने। हुआ क्या था, 2014 में थाईलैंड में सेना ने सरकार का तख्ता पलट कर दिया था, यानी कि निर्वाचित सरकार को बाहर कर दिया था और उस समय सेना के अध्यक्ष थे प्रयुत चन ओचा। तो सेना के अध्यक्ष प्रयुत चन ओचा उस समय थाईलैंड के प्रधानमंत्री बन गए थे और थाईलैंड की सरकार जो निर्वाचित सरकार थी उसको बाहर कर दिया गया था। तो अभी तक यानी कि यहाँ पर सैन्य शासन लागू था। तो अब पाँच वर्ष के सैन्य शासन के बाद यहाँ पर पहली बार आम चुनाव आयोजित किए गए हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी थाईलैंड। थाईलैंड की राजधानी है बैंकॉक, थाईलैंड की करेंसी है बहत और थाईलैंड के अभी वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं प्रयुत चन ओचा। और थाईलैंड दुनिया में सबसे ज़्यादा रबर का उत्पादन करता है। रबर के उत्पादन में ये दुनिया में नंबर वन पर है। और अगर बात की जाए भारत की तो भारत रबर, रबर के उत्पादन में दुनिया में चौथे स्थान पर है और भारत में सबसे ज़्यादा रबर का उत्पादन केरल में होता है।
अगला प्रश्न, एवरी वोट काउंट्स नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो एवरी वोट काउंट्स इस पुस्तक को लिखा है नवीन चावला ने। ये जो आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं यही है नवीन चावला। और नवीन चावला ये भारत के पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, तो इनकी ये पुस्तक है एवरी वोट काउंट्स। और अभी हाल ही में इस पुस्तक को पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी ने नई दिल्ली में लॉन्च किया है। तो एवरी वोट काउंट्स इसको लिखा है नवीन चावला ने, जो कि भारत के पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। और वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो वर्तमान में है सुनील अरोड़ा। अगला प्रश्न, नीति आयोग ने एक दिवसीय फिनटेक कॉन्क्लेव का आयोजन कहाँ किया? तो नीति आयोग ने एक दिवसीय फिनटेक कॉन्क्लेव का आयोजन किया नई दिल्ली में, और इस कॉन्क्लेव का उद्घाटन आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने किया था। और इसका उद्देश्य है फिनटेक कंपनियों को बढ़ावा देना। फिनटेक कंपनियां क्या होती हैं? जैसे कि पेटीएम, भीम और भी बहुत सी। तो फिनटेक कंपनियों को बढ़ावा देने के लिए इसका आयोजन किया गया था। फिनटेक की फुल फॉर्म क्या होती है? फिनटेक की फुल फॉर्म होती है फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी। फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी, और इसका मतलब होता है जब आप अपने फाइनेंशियल वर्क को टेक्नोलॉजी की मदद से करते हैं तो उसे ही फिनटेक कहा जाता है। जैसे कि आप लोग टैक्सी का किराया देना हो या फिर रेस्टोरेंट का बिल देना हो तो अब अब लोग क्या करते हैं, अब अब लोग पेटीएम से कर देते हैं, तो इससे ही फिनटेक कहा जाता है। और पेटीएम, भीम ये सब फिनटेक कंपनियां हैं जिनकी मदद से आप ये सब कर पाते हैं। तो फिनटेक कंपनियों को बढ़ावा देने के लिए नीति आयोग ने एक दिवसीय फिनटेक कॉन्क्लेव का आयोजन नई दिल्ली में किया था और इसका उद्घाटन आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने किया था। और यहाँ पर बात हुई है नीति आयोग की, तो नीति आयोग, इसमें नीति की फुल फॉर्म होती है National Institution for Transforming India. National Institution for Transforming India NITI की फुल फॉर्म होती है। और नीति आयोग की स्थापना हुई थी 1 जनवरी 2015 को। 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना हुई थी। नीति आयोग का मुख्यालय नई दिल्ली में। और नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो भारत के प्रधानमंत्री नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं, यानी कि वर्तमान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। और नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं राजीव कुमार। और वर्तमान में नीति आयोग के सीईओ हैं अमिताभ कांत। अगला प्रश्न, ग्लोबल टीचर प्राइज 2019 किसने जीता? तो ग्लोबल टीचर प्राइज 2019 जीता है पीटर तबीची ने। ये जो आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं यही है पीटर तबीची। और पीटर तबीची ये केन्या देश के एक साइंस के टीचर हैं, तो इन्होंने ग्लोबल टीचर प्राइज 2019 जीता है। पीटर तबीची ये केन्या देश के एक साइंस के टीचर हैं और ये अपनी सैलरी का 80% दान कर देते हैं, जैसे कि शिक्षा के लिए और भी अच्छे कामों के लिए ये अपनी सैलरी का 80 प्रतिशत दान कर देते हैं। तो ग्लोबल टीचर प्राइज़ 2019 ये पीटर तबीची ने जीता है। अगला प्रश्न, बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष चुना गया है के गोविंद राज को। ये जो आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं यही है के गोविंद राज। तो इन्हें बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष चुना गया है। और यहाँ पर बात हुई है बास्केटबॉल की, तो कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं एक टीम में। तो याद रखिए बास्केटबॉल में एक टीम में पाँच खिलाड़ी होते हैं। अगला प्रश्न, एयरपोर्ट्स काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा जारी 2018 के विश्व हवाई अड्डे की यातायात रैंकिंग के अनुसार सबसे बेस्ट हवाई अड्डे के संबंध में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को कौन सा स्थान मिला है? तो इसमें सबसे बेस्ट हवाई अड्डे के संबंध में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को मिला है बारहवां स्थान। और इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये नई दिल्ली में है। और इसमें अंतर्राष्ट्रीय इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को बारहवां स्थान मिला है। तो इसमें पहला स्थान किसे मिला? पहला स्थान मिला है हार्ट्सफील्ड जैक्सन अटलांटा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को, जो कि यूएसए में है। यानी कि हार्ट्सफील्ड जैक्सन अटलांटा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये दुनिया का सबसे बेस्ट हवाई अड्डा है। और इसमें दूसरा स्थान मिला है बीजिंग कैपिटल इंटरनेशनल एयरपोर्ट को, जो कि चीन में है। और इसमें तीसरा स्थान मिला है दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। अगला प्रश्न, आईपीएल में 5000 रन बनाने वाले पहले क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो आईपीएल में 5000 रन बनाने वाले पहले क्रिकेटर बन गए हैं सुरेश रैना। और सुरेश रैना ये चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से खेलते हैं। और अभी हाल ही में आईपीएल का आधिकारिक प्रायोजक बना है, यानी कि ऑफिशियल पार्टनर बना है ड्रीम इलेवन। अगला प्रश्न, भारत डब्ल्यू ई एफ यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में कौन से स्थान पर है? तो भारत वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में छिहत्तरवें स्थान पर है। पिछले साल भारत अठहत्तरवें स्थान पर था, तो इस बार छिहत्तरवें स्थान पर है। और इसमें पहले स्थान पर है स्वीडन, दूसरे स्थान पर है स्विट्जरलैंड और तीसरे स्थान पर है नॉर्वे। और यहाँ पर बात हुई है डब्ल्यू ई एफ की, यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, तो इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में और वर्तमान में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अध्यक्ष हैं क्लाउस स्वाब। अगला प्रश्न है, ललित कला अकादमी ने साठवें वार्षिक अकादमी पुरस्कारों के कितने विजेताओं की घोषणा की है? तो हाल ही में ललित कला अकादमी ने साठवें वार्षिक अकादमी पुरस्कारों के पंद्रह विजेताओं की घोषणा की है।
अगला प्रश्न, किस देश ने यूएसए की सेना को अपने बंदरगाहों का उपयोग करने की अनुमति दी है? यानी कि यूएसए की जो सेना है अब ये इस देश के बंदरगाहों का उपयोग कर सकेगी, तो इसकी अनुमति दी है ओमान ने। यानी कि ओमान के जो बंदरगाह हैं उसका उपयोग यूएसए की सेना अब कर पाएगी। और यहाँ पर बात हुई है ओमान की, तो ओमान की राजधानी है मस्कट। मस्कट ओमान की राजधानी है। ओमान की करेंसी है रियाल और वर्तमान में ओमान के प्रधानमंत्री हैं Qaboos bin Said Al Said. Qaboos bin Said Al Said Oman के प्रधानमंत्री हैं। और कल के प्रश्न, कल मैंने आपसे दो क्वेश्चंस पूछे थे। पहला क्वेश्चन था, नौसेना के अगले प्रमुख कौन होंगे? तो इसका सही आंसर था करमबीर सिंह। और दूसरा क्वेश्चन था, विश्व मौसम विज्ञान दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर था तेईस मार्च को। और लगभग सभी लोगों ने इन दोनों प्रश्नों का सही आंसर दिया है। और मैं आपको एक बात बोलना चाहूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना पता रहा करें आप लिख दिया करिए। जैसे कि विश्व मौसम विज्ञान दिवस, इसकी थीम क्या थी, अगर आपको याद है तो आप वो भी लिख दिया करिए। लिखने से होगा क्या, आपको और भी अच्छे से याद हो जाएगा। कई सारे लोग लिखते भी हैं तो उनका कमेंट पढ़ के काफ़ी अच्छा लगता है। तो क्वेश्चन के बारे में आपको जितना पता ना करिए आप लिखा करिए, इससे आपको और भी अच्छे से चीज़ें याद रहेंगी, आप जल्दी भूलेंगे नहीं। और आज आपका पहला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलियन ग्रां प्री किसने जीती है? और आज आपका दूसरा प्रश्न है, the Hindu inspiration achievement award 2019 किसने प्राप्त किया है? तो इन दोनों प्रश्नों का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं current affairs के वीडियोस हर रोज़ सुबह चार बजे अपलोड करता हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए, जिससे मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं कल सुबह, तब तक के लिए good bye and take care.